जैसे एक पक्षी होता है चकोर, जिसके बारे में कहा जाता है को सिरफ वर्षा की बुंद ही पीता है, मन की बात में हमने देखा कि लोग भी चकोर पक्षी की तरह देश की उपलब्धियों को, लोगों की सामुहिक उपलब्धियों को कितने गर्व से सुनते हैं, मन की बात की दस वर्ष की यात्रा ने एक ऐसी माला तयार की है जिसमें हर एपिसोड के साथ नई गाथाएं, नई किर्तिमान, नई व्यक्तित पर जूड़ जाते हैं हमारे समाज में सामुहिकता की भावना के साथ जो भी काम हो रहा हो उन्हें मन की बात के द्वारा सम्मान मिलता है मेरा मन भी तबी गर्व से भर जाता है जब मैं मन की बात के लिए आई चिठ्छियों को पढ़ता हूँ हमारे देश में कितने प्रतिभावान लोग हैं उनमें देश और समाज की सेवा करने का कितना जज़वा है वो लोगों की निश्वार्थ भाव से सेवा करने में अपना पूरा जीवन समर्पित कर देते हैं उनके बारे में जानकर मैं उर्जा से भर जाता हूँ मन की बात की ये पूरी प्रक्रिया मेरे लिए ऐसी है जैसे मंदी जहा करके इश्वर के दर्शन करना मन की बात की हर बात को हर घटना को हर चिठी को मैं याद करता हूँ से लगता है कि मैं जनता जनार्दन जो मेरे लिए इस्वर का रूप है मैं उनका दर्शन कर रहा हूँ साथ क्यों मैं आज दुरदर्शन प्रसार भारती और आल इंडिया रेडियो से जुड़े सभी लोगों की भी सरहाना करूंगा उनके अथक प्रयासों से मन की बात इस महत्वपुन पड़ाव तक पहुँचा है मैं विविन्य टिवी चैनल्स को रिजनल टिवी चैनल्स का भी आभारी हूँ जिन्होंने लगातार इसे दिखाया है मन की बात के द्वारा हमने जिन मुद्गों को उठाया उन्हें लेकर कई मीडिया होसीज ने मुहीं भी चलाई मैं प्रिंट मिडिया को भी धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने इसे घर घर तक पहुंचाया मैं उन यूटूबर्स को भी धन्यवाद दूँगा जिन्होंने मन की बात पर अनेक कारकम किये इस कारकम को देश की 22 भाषाओं के साथ 12 विदेशी भाषाओं में भी सुना जा सकता है मुझे अच्छा लगता है जब लोग ये कहते हैं कि उन्होंने मन की बात कारकम को अपनी स्थानिय भाषा में सुना आप मैं से बहुत से लोगों को ये पता होगा कि मन की बात कारकम पर आधारित एक पीज कंपेटिशन भी चल रहा है जिसमें कोई भी वक्ती हिसा ले सकता है mygov.in पर जाकर आप इस कंपेटिशन में हिसा ले सकते हैं और इनाम भी जीत सकते हैं आज इस महत्मपूर्ण पढ़ाव पर मैं एक बार फिर आप सबसे आशिरवाद मांगता हूँ पवित्र मन और पूर्ण समर्पन भाव से मैं इसी तरह भारत के लोगों की महानता के गीत गाता रहूँ देश की सामुहिक शक्ति को हम सब इसी तरह सेलिब्रेट करते रहें यही मेरी इस्वर से प्रार्थना है जनता जनादन से प्रार्थना है मेरे पहरे देश वाजचियो पिछले कुछ सप्ता से देश के अलग-अलग हिस्सों में जवर्दस बारिश हो रही है बारिश का ये मौसम हमें याद दिलाता है कि जल सवरक्षन कितना जरूरी है पानी बचाना कितना जरूरी है बारिश के दिनों में बचाय गया पानी जल संकड के महिनों में बहुत मदद करता है और यही कैज्द रें जैसे अभ्यानों की भावना है मुझे खुशी है कि पानी के सवरक्षन को लेकर कई लोग नई पहल कर रहे हैं ऐसा ही एक प्रयास उत्तर पदेश के जांसी में देखने को मिला है आप जानते ही हैं कि जांसी मुंदेल खंड में है जिसकी पहचान पानी की किल्लत से जुड़ी हुई है यहां जांसी में कुछ महला होने गुरारी नदी को नया जीवन दिया है यह महलाएं सेल्फ हेल्फ गुरुप से जुड़ी है और उन्होंने जल्द सहेली बनकर इस अभ्यान का नित्रुत्व किया है इन महलाओंने मुतप्राय हो चुकी गुरारी नदी को जिस तरह से बचाया है उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की होगी इन जल्द सहेलीों ने बोरियों में बालू भर कर चेक्डेम तयार किया बारिज का पानी बरबाद होने से रोका और नदी को पानी से लबालब कर दिया इन महलाओंने सेंकडों जलासेयों के निर्मान और उनके रिवाईवल में भी बढ़ चड़ कर हाथ बटाया है इस से इस छेत्र के लोगों की पानी के समस्या तो दूर हुई है उनके चहरों पर खुशियां भी लोट आई है साथियों कहीं नारी शक्ति जल शक्ति को बढ़ाती है तो कहीं जल शक्ति भी नारी शक्ति को मजबूत करती है मुझे मद्द प्रदेश के दो बड़े ही प्रेणादाई प्रयासों की जानकारी मिली है यहां डिंडोरी के रहईपूरा गाउं में एक बड़े तालाप के निर्मान से भूजल स्तर काफी बड़ गया है इसका फायदा इस गाउं की महलाओं को मिला यहां शार्दा आजिवी का स्वैम साहथा समू इससे जुड़ी महलाओं को मचली पार्ण का नइया भेवसाय भी मिल गया इन महलाओं ने फिश पार्लर भी शुरू किया है जहां होने वाली मचलियों की बिक्री से उनकी आय भी बढ़ रही है मद्द प्रदेश के छतरपूर में भी महलाओं का प्रयास बहुत सरानिय है यहां के खौब गाओं का बड़ा तालाब जब सूखने लगा तो महलाओं ने इसे पुनर जीवित करने का बिड़ा उठाया हरी बग्या स्वयम सहायता समो की इन महलाओं ने तालाब से बड़ी मात्रा में घाद निकाली तालाब से जो घाद निकली उसका उप्योग उनों ने बंजर जमीन पर फूट फरेस्ट तैयर करने के लिए किया इन महलाओं की मैनत से ना सिर्थ तालाब में खुब पानी भर गया बलकि फसलों की उपज़वी काफी बढ़ी है देश के कोने कोने में हो रहे जल्द समरक्षण के ऐसे प्रयास पानी के संकट से निपटने में बहुत मददगार साबित होने वाले है मुझे पूरा भरोसा है कि आप भी अपने आसपास हो रहे हैं ऐसे प्रयासों से जुरूर जुडेंगे मेरे पहरे देशवाशियों उत्राखन के उत्तरकाशी में एक सीमावरती गाउव है जाला यहां के युवावने अपने गाउव को स्वच्छ रखने के लिए एक खास पहल शुरू किये हैं वे अपने गाउव में धन्यवाद प्रकृती या कहें थेंक्यू नेचर अभियान चला रहे हैं इसके तहट गाउव में रोजाना दो गंटे सफाई की जाती हैं गाउव की गलियों में बिखरे हुए कुडे को समेट कर उसे गाउव के बाहर ताय जगह पर डारा जाता है इससे जाला गाउव भी सच हो रहा है और लोग जागरूप भी हो रहे हैं आप सोचिए अगर ऐसे ही हर गाउव हर गली हर मौला अपने यहाँ ऐसा ही थैंगे